हेलो गाईअ आप सबने चंद 10 चाषी नमबर से पास किया अपिसटले अच्छा के इक्जाम अब आपयों र sonra अच्छा नो जवीध से पॉइंट पे हो जे हमनेonell कि leafy ऐसन की सबक्ते करिना data सब्सक्राइब भाइक तहरा थे थी उसमें उसमें बहुत प्रोफेशेंसी रखते हो फ़ही है जब बात आती है कि Commerce में क्या-क्या subjects होते हैं नहीं होते हैं तो फिर हमारे पास में बहुत idea नहीं होता है तो आज का ये वीडियो बनाने का यही intention है कि मैं आपको Commerce के subject से जो है introduction करा आपाँ कि Commerce में कौन-कौन से subjects होते हैं कौन-कौन से नहीं तो अगर मैं CBSE की बात करूँ यहाँ पर मिजर भी तो CBSE class 11-12 के लिए जब आप senior secondary level पर आते हो तो basically आपको 5 subject compulsorily पढ़ने रहते हैं मतलब कोई भी बच्छा जो CBSE के अंदर में पढ़ाई कर रहा है उसको 5 subject पढ़ने ही पढ़ने है अगर आप commerce stream चुनने का सोच रहे हो, if you are planning to opt for commerce stream तो basically आपको compulsory subject में यह 4 subject पढ़ने पढ़ने पढ़ते हैं मतलब 4 subject ऐसा होता है जो कि आपको commerce stream में पढ़ना ही पढ़ेगा जिसमें से पहला subject है हमारा English, जो कि एक language है अब English की तो ऐसे कहान यह है कि आप commerce चुन लो, आप science चुन लो, आप arts चुन लो, कोई भी stream चुन लो English is something which you have to study, यह आपको पढ़ना ही पढ़ना पढ़ेगा तो अपन English के details में जाते हैं कि बहुत इंग्लिस में क्या पढ़ना है नहीं पढ़ना है पहले हम आपको एक structure समझा रहा हूं कि वहीं compulsory subject चार होते हैं जिसमें से English है कैसा compulsory subject है जो सब को पढ़ना है और तीन subject basically ऐसे होते हैं जिसमें हमारा accountancy आया, business studies आया और economics आया यह तीन subject ऐसे होते हैं आपको चुकि आपने commerce किया है इसी के आपको पढ़ना पड़ेगा तो यह हो गया हमारे चार compulsory subject अब एक subject हमारे जो है वो क्या है वो है optional subject ठीक है अब इस optional subject की क्या कहानी है कि इसमें आप एक लंबी चौड़ी लिस्ट होती है आप किसी भी स्कूल में जाओगे तो उनके वो आपको एक लंबी सी लिस्ट दे रहेंगे fine arts या painting में हम लोग पेंटिंग में करब लाना पड़ते हैं अलग लग मूर्तियों के पारे में अलग लग स्कुल्चर्स के बारे में अलग लग पेंटिंग्स के बारे में पड़ते हैं computer science IT आप समझे रहो कि computer से related information technology से related subject है आप math opt कर सकते हो ठीक है और यह math यह वही वाला math है जो कि physics chemistry math लेने वाला बच्चा मतलब एक science लेने वाला बच्चा non-medical science जो लेता है बच्चा वह जो math पढ़ता है वही same to same math आपको भी पढ़ना पड़ता है अगर आप बतौर 5th subject math लेते हो तो और आप इसके अलावा music या और भी कुछ subjects है जो कि आप बतौर 5th subject optional subject आप ले सकते हो अब optional से इसका मतलब कहीं भी है नहीं कि आपके exam में यह optional है आपके exam में आपको compulsory लिए 5 paper लिखने ही पढ़ेंगे ठीक है आपके exam में आपको हर अलब में 5 paper लिखने पढ़ेंगे आपके पास में एक option क्या होता है CVC ने एक option दीवी है कि आपको मानलो की एक, दो, तीन, चार, पाच ठीक है और खौमा देखे एक 6 मतलब एक option CVC ने दीवी है कि आप 5 paper के साथ में भी एक paper ले सकते हो मतलब आप इस case में अगर आप यह वला option चूस करते हो नो तो इसमें आपको 5 paper तो पढ़ने ही पढ़ेंगे जिसमें से 4 हमारा यह हो गया तो 4 paper चुन सकते हो मतलब इस लिस्ट में से हो सकता है कि आपने मैस भी चूनी है आपने physical education भी चून लिए यह आप कर सकते हो और उल्टिमेटली जब आपके result हो जब आपका result बनिया का तो रिजल्ट में आपको बेसिकली परसेंटेज लिखा नहीं रहता है वो आपसे सिर्फ लोग पूछते हैं कि तेरी को कितना परसेंट आया तो जब आपके परसेंट की बात आती है न तब परसेंट निकालने का क्या फॉर्मूला है वो होता है इंग्लिश प्लस बेस्ट फॉर जब आपको परसेंट निकालनी होगी तो यह मानलो कि आपको यह हो गए इंग्लिश तो रहेगी रहेगी और इसके बात इन पांचों में से जो बेस्ट फॉर है वो आप अपनी परसेंटेज देख सकते हो मतलब क्या है मतलब बेसिकली सीवेसी ने एक बैक ऑप अप्च्रों करेगा माँना कायों के फेह का जो बेसिस्ट में यह यह प्ष्ट भी तो व्हसं पर पांच में प्रद लाँए बिंद्स बीडा उड़ आप तो यह मुपो पांच कीकली है जिसकी में लोग निए व्य क्नक्र में हैं तो हम लोग ने निए जाता है आप लिक्न यह जो मैंने छे वाल ओप्शन होता है नहीं सारे स्ट्रीम्स में होते हैं आप साइन्स लिए आप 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 पही होता है आप आप सेपी बदले में बूख के सब्जेक्ट होता है आप वह भी पढ़ सकते हो बिजन्स स्टैडीज की जगह पे बहुत सारे स्कूल में वह आपके स्कूल के उपर डिपेंड करता है कि उनकी क्या पॉलिशी से उनका अफ्लिएशन स्रक्ट्चर कैसा है अगर मैं मिजॉरीटी की बात करूं इन जनरल बात करूं तो 95-99% केसे में ऐसा ही होता है कि बच्चे इंगलिश लेते हैं अकाउंस लेते हैं विजन अगर मैं आपको बता है कि बुजन स्टैडिस की पढ़ाई होती है तो यही वह सब्जेक्ट है जो आपको बचंच प्ड़ाई होती है आपको तो सुलिक इतना पता कि बाई में कि इसकी का आट होता है न इक टीने होता विजनेस को सहती है marketing management कैसे होती है business management कैसे होती है तो basically हम लोग पुरा discussion जो हो business पे करते हैं कि business कैसे होता है business में क्या होता है हमारा यह सब्ट्रिक है accountancy जिसको बोलते हैं कि यह हमारे commerce stream का maths है ठीक है जो physics mst वाले होते हैं उनका वो maths होता है और हमारा क्यों भई कि ये जो एब वो ह्योच्जेंश है मेजर्ली फ्रे में इसमें दिमीर नौ फट इस भावश इको सबसाद सवाल दना नाा कि इसमेंन क्या थाएं को बाल दिए किमंध्ड शोंटन सि का मैं आपको सी अइसमें प्धते हैं कि बिस्निस और इस में लोग पड़ते हндा है कि प्रच में आरें हो तो इसमें आपके डुकान के आ प्रकश वापस रिए इसको किसी बुक्स में लिखना भी पड़ता है किसी अगशन में रुपहें किया जम इतने रुपहें ने इतनी पर्चेस के आप लगा नहीं उसके वो सब चीजिए हम लोग लोग लेते हैं मेरे अच्छा परफॉम्ट था जब आपको बता रहा हूं कि जो साइन्स वाले स्टूडेंट होते हैं इकनोमिक्स में क्या होता है इसमें वेसिकली हम लोग एक ऐसा स्ट्रक्शर पढ़ते हैं ऐसी चीज़ सीखते हैं जिसमें हम लोगों को इकनोमी के बारे में पूर देश के बारे में बताए जाती है कि हमारे देश में जो प्री कोलोनियल पीरियर था मतलब जो 1947 के आसपास का हमारी कॉनमी अभी तक यहां तक किया से आई कि आपने बच्पन जो बार ग्राफ पढ़ा हो गया बार टेबल या पाई चार्ट आपने पढ़ा था वह सब चीज़े वापस आपको आप पढ़ने मिलेंगी है ना इस सब चीज़े पढ़ते हैं और क्या पढ़ते हैं और हमारी चाहते है चाहत है वो तो क्या है अनन्त है यह मैंने आपको सब्जेक्ट का उगर भूदिया कि इंगलिस पो पता ही है अकाउंट में बिजनस में इंग्नामिक समन्दों क्या पटते हो और कैसे कैसे हमारा सब्जेक्ट का स्ट्रक्चर होता है जब आप 11 वी में अलाएं उन्थक्रास में अलाएं तो मेरे को उम्मीद है आपको सीखने को मेलेंगी बहुत सारी मैंने गाइटेंस वीडियो बनाई ही है तो आज के लिए पस इतना ही इसके अलावा अगर आप लोग अपना मूट बनाते हैं आप लोग कॉमन्स लेते हो आप लोग प्रणते हो तो हमारे चैनल पे आपको प्रेंटी आप वीडियो पॉजुम लेंगे मैं बोलुगा आप आप लुशन नहीं वीजान करते हो आप सरफ इंप इसकूल के ऊपर रिलाइक ते और हमारी वीडियो लेच्छेश लेखते हो हमारे साथ क्मैं जिस तरत हमने पढ़ाया आप पड़ते हो यू कन ईसली स्कोर 98-99% अपरने मांस प्यवक्योरेश उजस्क्राइब आटे एआ कर विजर पिक पाहि समय के अछ्वश्वीर आटेशन चेलीम अटेश्ड आटेशन, विर्क देव़ तारे जय को एड़ स्वार थे व्यवव टीस्वार आटेशन, वेसे विलेशन, विलेशन, बोलुब विलेशन झेलेशन, येड